हेलो दोस्तों, मैं अंकित सिंह आप सभी लोगों का WisdomHubstudy पर स्वागत करता हूं। चलिए दोस्तों, अब हम शुरू करते हैं हमारा टेस्ट नंबर 31। इससे पहले मैं आप लोगों के समक्ष यहाँ पर 30 टेस्ट लेके आ चुका हूँ, जिसके माध्यम से 3000 क्वेश्चंस कवर किए जा चुके हैं और ये फुल लेंथ टेस्ट नंबर 11 है। फुल लेंथ टेस्ट का मतलब ये होता है कि सभी विषयों को मिला करके यहाँ पर 100 को प्रश्न लिए जाते हैं, जो कि एग्ज़ाम के पेपर के जैसे होते हैं। तो इस टेस्ट का जो पहला प्रश्न है वो है कि अजयगढ़ रियासत के संस्थापक कौन थे? तो गुमान सिंह इसके संस्थापक थे। सोनेजू पवार का संबंध मध्य प्रदेश की किस रियासत से है? तो इनका संबंध छतरपुर रियासत से है। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में राजा बख्तवार सिंह ने कहाँ से नेतृत्व किया था? तो इन्होंने धार अमझेरा से नेतृत्व किया था। बेगम खुशरो जहाँ का भोपाल रियासत में शासन का काल कब से कब तक रहा? तो इनके शासन का काल रहा है 1901 से लेकर के 1926 तक का। कांग्रेस के किस अधिवेशन में मध्य प्रदेश से हरि सिंह गौर ने भाग लिया था? तो इन्होंने भाग लिया था लाहौर अधिवेशन अठारह सौ तिरानवे में। भीम कला को अपनी चित्रकारी के द्वारा पहचान दिलाने वाली भूरी बाई का संबंध किस जिले से है? तो इनका संबंध है मध्य प्रदेश के झाबुआ जिले से। मध्य प्रदेश की किस लोक चित्रकला में हरियाली अमावस्या को भित्ति चित्र बनाया जाता है? तो ये है जिरोती का। कलेही देवी का मेला मध्य प्रदेश के किस जिले में लगता है? तो यह मेला लगता है मध्य प्रदेश के पन्ना जिले में। सुआरा पर्व मध्य प्रदेश के किस क्षेत्र में मनाया जाता है? तो यह मनाया जाता है बुंदेलखंड वाले क्षेत्र में। प्रसिद्ध इतिहासकार टॉलमी ने किस जनजाति को फिलाइट कहा है? तो इन्होंने भील जनजाति को फिलाइट कहा है। सुल्तानी युगों में बौद्धों की कौन सी शाखा सबसे प्रभावशाली थी? तो यह जो शाखा प्रभावशाली थी उसका नाम है व्रजयान। नालंदा विश्वविद्यालय के स्थापन का युग कौन सा है? तो गुप्त युग इनके स्थापन का काल है। मगध का कौन सा सम्राट अपरो परशुराम के नाम से जाना जाता था? तो महापद्मनंद अपरो परशुराम के नाम से जाना जाता था। देव समाज का संस्थापक निम्न में से कौन है? तो शिवनाथ शास्त्री इसके संस्थापक है। 1924 का बंगाल का तारकेश्वर आंदोलन निम्न में से किसके विरुद्ध था? तो यह मंदिरों में भ्रष्टाचार के विरुद्ध था। मुजफ्फर बम कांड 1908 का संबंध इनमें से किसके साथ है? तो यहाँ पर प्रफुल्ल चाकी के साथ इसका संबंध रहा है। निम्न घटनाओं का सही क्रम बताना है आप लोगों को। तो अगस्त प्रस्ताव, आईएनए मुकदमा, भारत छोड़ो आंदोलन, रॉयल इंडियन नेवी का विद्रोह। तो इनका जो क्रम ए वाला सही है। तो पहले पे यहाँ पर अगस्त प्रस्ताव, फिर हुआ था यहाँ पर भारत छोड़ो आंदोलन, फिर हुआ था यहाँ पर आईएनए मुकदमा, फिर हुआ था रॉयल इंडियन नेवी का विद्रोह। तो ये इसका ऑप्शन ए सही है। राज्य के खर्च पर हज की व्यवस्था करने वाला पहला भारतीय शासक कौन था? तो वह था फिरोज तुगलक। विजयनगर के उस पहले शासक की पहचान करें जिसने बहमनियों से गोवा को छीना था। तो यह था यहाँ पर हरिहर सेकेंड।
निम्न में से किसने रामायण का फारसी में अनुवाद किया था? तो यह था अब्दुल कादिर बदायूनी ने। पचमढ़ी आरक्षित जैव क्षेत्र भारत सरकार द्वारा कब बनाया गया था? तो यह 3 मार्च 1999 को बनाया गया था। कितने वन क्षेत्रीय मंडलों में मध्य प्रदेश को विभाजित किया गया है? तो यह वन क्षेत्र है यहाँ पर 16। सांख्य सागर झील किस राष्ट्रीय उद्यान में स्थित है? तो यह माधव राष्ट्रीय उद्यान में स्थित है। कडाना बांध जो कि गुजरात में है, मध्य प्रदेश की किस नदी पर निर्मित है? तो यह मध्य प्रदेश की माही नदी पर निर्मित है। मध्य प्रदेश के किस जिले को यूरेनियम जिले के नाम से जाना जाता है? तो यह जिला है यहाँ पर शहडोल जिला। दिल्ली मुंबई एक्सप्रेस वे मध्य प्रदेश के किस जिले से होकर नहीं गुजरती है? तो यह मध्य प्रदेश के जबलपुर से होकर के नहीं गुजरती है, बाकी मंदसौर, रतलाम, झाबुआ तीनों से होकर गुजरती है। मध्य प्रदेश में पहली नैरो गेज ट्रेन का परिचालन किन दो शहरों के मध्य हुआ था? तो यह होता ग्वालियर और शिवपुरी के मध्य हुआ था। निम्न में से कौन सी मध्य प्रदेश व महाराष्ट्र की संयुक्त परियोजना नहीं है? तो यह माता टीला दोनों की संयुक्त परियोजना नहीं है, बाकी राजीव सागर, संजय सरोवर और काली सागर ये तीनों मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र की संयुक्त परियोजना है। शीतला माता जलप्रपात किस नदी पर निर्मित है? तो यह निर्मित है चंबल नदी पर। मध्य प्रदेश के किस जिले में वर्ष 2020 में मिर्च महोत्सव का आयोजन किया गया था? तो यह जिला था खरगोन जिला। निम्न हिमनदों में कौन सा उत्तराखंड के कुमाऊं क्षेत्र में स्थित है? तो यह हिमनद है भीलाम हिमनद है ये वाला। दंडकारण्य का पठार भारत के किस भाग में स्थित है? तो यह मध्यवर्ती भाग में स्थित है। वर्ष उन्नीस सौ तिरपन में आंध्र प्रदेश जब एक अलग राज्य बना तो उसकी राजधानी कौन सी थी? तो उसकी राजधानी उस समय हुआ करती थी कर्नूल। हिमाचल प्रदेश से होकर बहने वाली नदी कौन सी है? तो बहने वाली नदी है यहाँ पर व्यास, चिनाब, रावी, सतलुज और यमुना। निम्न में से किस एक राज्य में नामचिक नामफुक कोयला क्षेत्र अवस्थित है? तो यह राज्य है यहाँ पर अरुणाचल प्रदेश। अगला प्रश्न है, भारत के कोयला उत्पादन में छोटा नागपुर का योगदान कितना है? तो यह है लगभग यहाँ पर 40% का। ता, तातीपाका तेल शोधक शाला कहाँ पर अवस्थित है? तो यह अवस्थित है आंध्र प्रदेश में। निम्न में से कौन से देश से होकर भूमध्य रेखा नहीं गुजरती है? तो यह रवांडा से होकर के नहीं गुजरती है, बाकी गैबन, केन्या और युगांडा तीनों से होकर के गुजरती है। माउंट नियारागांगो किस देश में अवस्थित है? तो यह अवस्थित है कांगो गणराज्य में। निम्न में से कौन सी एक हिंद महासागर की जलधारा नहीं है? तो बेंगुला धारा नहीं है, बाकी अंगुल धास धारा है, फिर मोजाम्बिक है, फिर हिंद महासागर धारा है, तीनों इसकी हिंद महासागर की जलधारा है। मध्य प्रदेश के किस जिले में गौ एम्बुलेंस सेवा प्रारंभ की गई? तो यह प्रारंभ की गई खरगोन से। जय किसान ऋण माफी योजना की शुरुआत कब की गई थी? तो इसकी शुरुआत की गई थी 12 जनवरी 2019 को। मध्य प्रदेश में रेशम निगम की स्थापना कब की गई थी? तो इसकी स्थापना की गई थी उन्नीस सौ चौरासी में। ममाटखेड़ा पवन ऊर्जा क्षेत्र मध्य प्रदेश के किस जिले में संबंधित है? तो यह संबंधित है मध्य प्रदेश के रतलाम जिले से। मध्य प्रदेश के किस वर्ष कस्तूरबा गांधी विद्यालय योजना शुरू की थी? तो इसकी शुरुआत की गई थी 2005 में।
मध्य प्रदेश के वे विधानसभा उपाध्यक्ष जो अध्यक्ष नहीं हुए, तो उनका नाम था हजारीलाल रघुवंशी। बाकी तीनों यहाँ पर विधानसभा के उपाध्यक्ष के बाद अध्यक्ष भी रहे हैं। निम्न में से कौन एक वर्तमान में मध्य प्रदेश से राज्यसभा सदस्य नहीं है? तो हिमाद्री सिंह नहीं है, बाकी तीनों है यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, किस अनुच्छेद के तहत एक ही व्यक्ति को दो या दो से अधिक राज्यों का राज्यपाल नियुक्त किया जा सकता है? तो यह अनुच्छेद है अनुच्छेद एक सौ तिरपन। मध्य प्रदेश ग्राम न्यायालय अधिनियम 2008 के तहत प्रथम ग्राम न्यायालय कहाँ प्रारंभ की गई? तो यह प्रारंभ की गई थी बैरसिया में। मध्य प्रदेश का न्यूनतम अनुसूचित जनजाति जनसंख्या वाला जिला कौन सा है? तो यह जिला है भिंड जिला। 1960 के पश्चात निम्न राज्यों का गठन किया गया, इनके गठन का सही क्रम क्या है? तो सबसे पहले गठित किया गया था यहाँ पर नागालैंड, फिर इसके बाद हरियाणा, फिर इसके बाद मेघालय, फिर इसके बाद सिक्किम। ये इसका सही क्रम है। अगला प्रश्न यहाँ पर, संघीय क्षेत्रों के प्रतिदिन का प्रशासन कौन देखता है? तो इनका प्रशासन देखता है राष्ट्रपति। नेहरू नेहरू रिपोर्ट के अनुसार भारत की संसद की संरचना निम्नानुसार थी, किस प्रकार की थी? तो क्राउन रहेगा, फिर सीनेट, फिर हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव, ये इसका क्रमानुसार था। भारत के प्रशासन की बुनियादी क्षेत्रीय इकाई निम्न में से कौन सी है? तो उसकी बुनियादी इकाई है यहाँ पर जिला। भारत में ए बी सी डी प्रदेशों की सूची में सबसे छोटा प्रदेश कौन सा था? तो सबसे छोटा प्रदेश जो था वो उसका नाम था बिलासपुर। भारत के वित्त मंत्रालय के परिसर को कहा जाता है, तो उसको कहा जाता है यहाँ पर उत्तरी ब्लॉक। निम्न में से कौन सा संविधान संशोधन विधेयक नागरिकों को सहकारी समितियों का गठन करने का मौलिक अधिकार प्रदान करता है? तो यह संविधान संशोधन था एक सौ ग्यारहवां। एक ईवीएम में अधिकतम कितने मतदान पड़ सकते हैं? एक ईवीएम में अधिकतम कितने मत पड़ सकते हैं? तो अधिकतम यहाँ पर अड़तीस सौ चालीस मत डाले जा सकते हैं एक ईवीएम मशीन में। सीमा प्रबंधन विभाग किस मंत्रालय के अंतर्गत का विभाग है? तो ये जो विभाग आता है यह गृह मंत्रालय के अंतर्गत आता है। हाल ही में चर्चित कलस्पा नामक पुरातत्व स्थल मध्य प्रदेश के किस जिले में है? तो ये उज्जैन जिले में है। राष्ट्रीय बाढ़ नियंत्रण कार्यक्रम कब प्रारंभ किया गया था? तो यह प्रारंभ किया गया था उन्नीस सौ चौवन में। राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन योजना कब जारी की गई? तो यह जारी की गई थी यहाँ पर जून 2016 में। दूध का श्वेत रंग निम्न में से किसकी उपस्थिति के कारण होता है? तो यह इसका कारण होता है केसीन के कारण। जानवरों में कौन सी एंजाइम प्रणाली नहीं होती जिससे वे ऊर्जा ले सकें? तो ये यहाँ पर पानी से होता है। सेलिन फर्स्ट जो चंद्रमा की कक्षा में भेजा गया मिशन है, किस राष्ट्र का है ये? तो यह मिशन है यहाँ पर जापान का। भारतीय सुदूर संवेदी संस्थान का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो इसका मुख्यालय देहरादून में स्थित है। भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद के वर्तमान निदेशक कौन हैं? तो त्रिलोचन मोहपात्रा इसके वर्तमान निदेशक है। कोडेक्स संस्था का संबंध किससे है? तो कोडेक्स संस्था का संबंध यहाँ पर खाद्य पदार्थ से है। निम्न में से कौन सी संस्था विज्ञान और प्रौद्योगिकी से संबंधित नहीं है? तो इसका नाम है यहाँ पर I C S S R. Electronic shopping का आविष्कार किसने किया था? तो इसका आविष्कार किया था माइकल एट्रीच ने।
भारत में ई कॉमर्स के जनक कौन हैं? तो इसके जनक हैं के वेथेस्वरन। कॉग एक्स प्रतिवर्ष आयोजित किया जाता है, तो यह आयोजित किया जाता है लंदन में। M P T A A S संबंधित है, तो यह संबंधित है जनजातीय मामलों के विभाग से। राष्ट्रीय ज्ञान नेटवर्क का क्षेत्र भारत के साथ साथ किस देश से है? तो ये संबंधित है यहाँ पर भूटान से। इंटरनेट पर विश्व का प्रथम उपन्यास का नाम बताइए, तो उस उपन्यास का नाम है riding the bullet. State data centre प्रारंभ करने वाला पहला भारतीय राज्य कौन सा है? तो पहला भारतीय राज्य है हिमाचल प्रदेश। ईथरनेट एक उदाहरण है किस प्रकार का? तो यह उदाहरण है एक लैन का। रोबोट शब्द का प्रथम प्रयोग किसने किया था? तो जोसेफ केवेक ने इसका सर्वप्रथम प्रयोग किया था। निम्न में से कौन एक सैन्य रोबोट है? तो यहाँ पर बिग डॉग एक सैन्य रोबोट है। भारत में संविधान के मुख्य निर्वाचन आयुक्त के लिए क्या योग्यताएं निर्धारित की गई है? तो यहाँ पर उनके लिए कोई विशेष योग्यताएं निर्धारित नहीं की गई है, तो ऑप्शन डी इसका सत्य है। प्रथम बार राष्ट्रीय मतदाता दिवस कब मनाया गया था? तो यह मनाया गया था सर्वप्रथम बार 2011 में। पंचायती चुनाव का उल्लेख किसमें है? तो इसका उल्लेख यहाँ पर आर्टिकल 243 के में। रॉयल कमीशन किस वर्ष स्थापित की गई थी? तो यह स्थापित की गई थी 1923 में। संघ लोक सेवा आयोग के सदस्यों कर्मचारियों के वेतन भत्ते भारत की संचित निधि पर भारित होते हैं। यह किस अनुच्छेद के अंतर्गत का प्रावधान है? तो यह भारतीय संविधान के अनुच्छेद 322 के अंतर्गत का प्रावधान है। निम्न में से कौन राज्य लोक सेवा आयोग के कार्यवाहक अध्यक्ष को चुनता है? तो यहाँ पर जो तीनों ऑप्शन है, राष्ट्रपति, सुप्रीम कोर्ट का मुख्य न्यायाधीश और मुख्यमंत्री, तीनों गलत है, इनमें से कोई नहीं होगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, निम्न में से किन सेवानिवृत्त पदाधिकारियों को सरकार के अधीन किसी भी पद पर नियुक्त करना प्रतिबंधित है? तो यहाँ पर comptroller and auditor general of India को यहाँ पर पुनः नियुक्त नहीं किया जा सकता। भारत का नियंत्रण एवं महालेखा परीक्षक किस अनुच्छेद के तहत केंद्र सरकार के लेखा संबंधी रिपोर्ट को राष्ट्रपति को सौंपता है? तो यह अनुच्छेद है यहाँ पर अनुच्छेद एक सौ इक्यावन। इंडिया इनोवेशन इंडेक्स 2019 में मध्य प्रदेश को कौन सा रैंक प्राप्त हुआ था? तो यहाँ पर चौदहवें रैंक पर रहा था मध्य प्रदेश। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष का कार्यकाल कितने समय का होता है? तो इनका कार्यकाल होता है यहाँ पर तीन वर्ष का या उनकी उम्र के सत्तर वर्षों तक। वर्ष 2021 हेतु कितनी हस्तियों को पद्म पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो उन हस्तियों की संख्या है यहाँ पर 119। आर्थिक सर्वेक्षण 2020-21 का मुख्य विषय क्या था? तो इसका विषय था यहाँ पर कोविड नाइन्टीन योद्धा। किस राज्य में मुफ्त फसल बीमा योजना शुरू की गई है? तो यह शुरू की गई आंध्र प्रदेश में। कौन सा देश आईसीसी टी ट्वेंटी महिला विश्व कप 2023 की मेजबानी करेगा? तो ये देश यहाँ पर दक्षिण अफ्रीका। हाल ही में किस राज्य को सूर सरोवर झील को रामसर का दर्जा दिया गया है?
तो ये स्थित है कर्नाटक में। हाल ही में रक्षा मंत्रालय ने किस देश को मालावार नौसैनिक अभ्यास में शामिल करने की घोषणा की है? तो ये देश है यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया। मध्य प्रदेश में राज्य स्तरीय बॉक्सिंग चैंपियनशिप का आयोजन कहाँ किया गया? तो यह आयोजन किया गया जबलपुर में। मध्य प्रदेश के किस जिले में चाइल्ड फ्रेंडली कोर्ट की शुरुआत की गई है? तो ये जिला है यहाँ पर उज्जैन जिला। हरियाणा में आयोजित सीनियर नेशनल किक बॉक्सिंग स्पर्धा में प्रदेश के खिलाड़ियों ने कितने पदक जीते? तो प्रदेश के खिलाड़ियों ने यहाँ पर चौदह पदक जीते हैं। मध्य प्रदेश के किस स्थान पर अंतः महिला उद्यमिता एवं निर्यात प्रोत्साहन सम्मेलन का आयोजन किया जाएगा? तो ये स्थान है मध्य प्रदेश का जबलपुर जिला। तो दोस्तों इसके माध्यम से हमने यहाँ पर ये टेस्ट कंप्लीट कर लिया। I hope, मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को ये सारे के सारे टेस्ट बहुत उपयोगी साबित हो रहे होंगे। आप इन टेस्ट को खुद देखिए, बार बार सुनिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।
दोस्तों इस वीडियो को यदि आप फेसबुक पर देख रहे हैं, यूट्यूब पर देख रहे हैं, इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं, जहां भी देख रहे हैं, आप इस वीडियो के लिंक को अपने दोस्तों के साथ वाइडली शेयर करिए। चलिए फिर से मुलाकात होगी। Have a good day. जय हिंद, जय भारत।